तो दोस्तों, स्वागत है आपका एक नई वीडियो पर। और दोस्तों, आज की वीडियो जो होने वाली है बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि गाइज़ इसमें आज मैं बताने वाला हूँ कि आपका जो रजिस्ट्रेशन स्टेटस होता है कुछ इस तरीके का होता है, आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो गाइज़ आज मैं इसके बारे में डिटेल से बताने वाला हूं कि ये जितने आपको यहां पर कॉलम्स दिख रहे हैं इनको सारे टिक होने में कितना टाइम लगेगा, यानी कि ये सारे फिर एक्सेप्टेड या अप्रूव्ड जो भी लिख के आना होगा वो कितने टाइम में आएगा और कितना कितना टाइम लगेगा हर कॉलम को एक्सेप्टेड होने में। तो गाइज़ वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना ताकि आप मेरी बात को अच्छे से समझ पाएँ। तो दोस्तों जो टाइमिंग्स मैं आपको बताने वाला हूँ वो थोड़ी सी ऊपर नीचे हो सकती है, क्योंकि एग्जैक्ट तो यहाँ पर कोई नहीं बता सकता, लेकिन काफ़ी बात और काफ़ी रिसर्च करने के बाद जो मेरे को जानकारी मिली है वही मैं आप लोगों तक पहुँचा रहा हूँ। तो गाइज़ अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपको इसी चैनल पर ऐसी जानकारियाँ मिलती हैं जो कि आपको और कहीं नहीं मिलती। तो गाइज़ वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़ सबसे पहले क्या करते हैं, हम लॉगिन कर लेते हैं, उसके बाद मैं आपको सारी प्रोसेस बताता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि पहला जो कॉलम है वहाँ पर लिख के आ रहा है Document Verification, यानी गाइज़ ये कब लगता है, ये टिक लगने में कितना टाइम लगता है। तो गाइज़ इसमें ऐसा कुछ होता है कि सबसे पहले आपको Appointment लेनी होती है, उसके बाद आप लखनऊ जाते हैं फार्मेसी काउंसिल में, अपना जो भी Document Verification है उसको कराते हैं, वहाँ पर सारे आपके डॉक्यूमेंट चेक होते हैं वहाँ पर, और उसके बाद आपके 15 से 20 दिन के अंदर ये यहाँ पर टिक लग जाता है, जो कि आपका यहाँ पर एक्सेप्टेड लिख के आ जाता है। लेकिन देखने वाली ये बात है क्योंकि गाइज़ यहाँ पर एक हफ्ता भी लग जाता है, कभी-कभी 10 दिन भी लग जाते हैं, और मैक्सिमम जो है वो 20 या 21 दिन लगते हैं इसमें, ठीक है। तो अगर 20 से 21 दिन लगते हैं तो आप बाद में हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करके आप पूछ सकते हैं कि आपको इतना टाइम यहाँ पर क्यों लग रहा है। फिलहाल आप ये मैक्सिमम 20 दिन मान के चलिए, और कहीं-कहीं ये 7 दिन में भी आपका यहाँ पर एक्सेप्टेड लिख के आ जाता है जब आप Document Verification लखनऊ जाकर कर आते हैं। उसके बाद गाइज़ यहाँ पर सेकंड जो कॉलम है वो है Qualification confirmation का। तो गाइज़ ये क्या है, इसमें आपने अगर कभी नोटिस किया हो तो जो लोग Document Verification करा आए थे उनके 15 या 16 दिन बाद यहाँ पर एक्सेप्टेड लिख के आ रहा था। लेकिन उसके बाद क्या हुआ कि अचानक से यहाँ पर एक्सेप्टेड का जो कॉलम है वो गाइज़ वहाँ पर से हटा दिया गया। और ये किन कारणों की वजह से हुआ था गाइज़, ये मैंने आपको उस वीडियो में बताया है। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है तो आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक दे दूँगा, आप वहाँ से उसको देख सकते हैं। तो गाइज़ Qualification confirmation में कुछ ऐसा होता है कि जैसे कि काउंसिल आपके कॉलेज में कुछ पूछा पाछी करती है, तो गाइज़ काउंसिल उनसे पूछती है कि क्या ये स्टूडेंट ने आपके यहाँ से पढ़ाई करी है या नहीं करी है, क्या ये बंदा मतलब जेन्युइन है या नहीं है। तो कुछ इस तरीके की प्रोसेस होती है Qualification confirmation की। तो गाइज़ जब वो हो जाएगी कंप्लीट उसके बाद भाई आपका यहाँ पर एक्सेप्टेड लिख के आ जाएगा। और इसमें आपको कम से कम आप ये मान के चलिए कि अगर काउंसिल अच्छे से काम करे तो गाइज़ इसमें आपको दो महीने या डेढ़ से दो महीने यहाँ पर लग सकते हैं आपको टिक देखने में। ये तो गाइस टिक पहले ही आ गया था, बट क्या करें गाइस यहाँ पर थोड़ा सा इशू हो गया था, उस वजह से यहाँ पर वो जो टिक है अब यहाँ पर नहीं है। उसके बाद गाइस तीसरा जो है आपका एप्लीकेशन अप्रूव्ड है, यानी कि इसमें क्या होगा कि अगर गाइस आपकी Qualification confirmation पूरी सही है, आप जेन्युइन हैं, आप रियल हैं, तो इसको एप्लीकेशन अप्रूव्ड होने में ढाई महीने लगेंगे। यानी जब आपके ढाई महीने कंप्लीट हो जाएंगे उसके बाद यहाँ पर आप एप्लीकेशन अप्रूव्ड में टिक यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद गाइस जो लोग, बहुत लोग जो जानना चाहते हैं कि सर रजिस्ट्रेशन नंबर जनरेट कब होगा, क्योंकि गाइज अगर सर्टिफिकेट जो भी है आपका, जो भी कहते नहीं है कि फार्मासिस्ट रजिस्ट्रेशन, जो भी आपका रजिस्ट्रेशन है वो भले ही थोड़ा लेट हो जाए कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन रजिस्ट्रेशन नंबर जल्दी आ जाना चाहिए, क्योंकि कहीं भी अगर ज़रूरत होती है तो रजिस्ट्रेशन नंबर आपका वहाँ पर लगा देने से आपका काम जो है वो चल जाता है। तो गाइज़ देखिए रजिस्ट्रेशन नंबर जनरेट होने में आपका कम से कम चार से पाँच महीने आपके लग सकते हैं, आप इतना मान के चल सकते हैं, ठीक है। और गाइज़ ये मैं आपको बता रहा हूँ क्योंकि मैंने काफ़ी लोगों से पूछा है और काफ़ी रिसर्च करने के बाद ही मैं आप लोगों को एग्जैक्ट जो टाइमिंग है वो आपको बता दे रहा हूँ। थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है, वो आप मैनेज कर लेना, लेकिन जो मैं बता रहा हूँ ऐसा ही होने वाला है। आपके चार से पाँच महीने लगेंगे रजिस्ट्रेशन नंबर जनरेट होने में। और उसके बाद आपका जो लास्ट ऑप्शन रहता है डाउनलोड सर्टिफिकेट का, कि यानी आपको यहाँ से सर्टिफिकेट डाउनलोड करने का भी आपको ऑप्शन मिल जाता है। जब आपको चार से पाँच महीने लग जाएंगे तो आप मान के चल सकते हैं कि आप छः से साढ़े छः महीने या सात महीने के बाद आप यहाँ पर अपना जो सर्टिफिकेट है उसको डाउनलोड कर पाएंगे। तो गाइज़ उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये बातें अच्छे से समझ में आ गई होंगी। अगर आपको कोई कन्फ्यूजन अभी भी है तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, ठीक है। और गाइज़ एक मेरे को और अनाउंसमेंट करनी थी। तो गाइज़ ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने अभी तक रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई नहीं करा है या ऐसे स्टूडेंट जिनको Appointment मिलने में काफ़ी दिक्कत आ रही है, वो बहुत कोशिश कर चुके हैं लेकिन Appointment उनको नहीं मिल पा रही है, तो दोस्तों आपके लिए सोल्यूशन है कि आपको मेरी जो INSTAGRAM आईडी है उसका लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और आपका जो भी फॉर्म वगैरह है या जो भी आपकी Appointment है वो हमारी टीम आपको प्रोवाइड करा देगी, ठीक है। तो गाइज़ आप उस पर अगर आप ऐसा चाहते हैं, अगर आप इच्छुक हैं तो आप हमको INSTAGRAM पर मैसेज करिए, आपकी वहाँ पर बात सुनी जाएगी। तो गाइज़ वीडियो कैसी लगी आप हमको ज़रूर बताएं कमेंट बॉक्स में। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल पर नए हो तो गाइज़ सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि यही मिलती है आपको ऐसी अपडेट। अगर आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं करा है तो गाइज़ उसको भी कर लीजिए।